Hello students, welcome again to learn with dritiman. आज हम करने वाले हैं most important theory classical conditioning response theory जो दी थी पावलोव ने। इससे पहले हमने थॉर्नडाइक के उद्दीपक अनुक्रिया का सिद्धांत यानी प्रयत्न और भूल का सिद्धांत, ट्रायल और एरर थ्योरी, वो हम कर चुके हैं जो कि इम्पोर्टेंट थी। हमने हिंदी शिक्षण में कुछ प्रश्न किए थे, वहां पर भी ये थ्योरी जो है वो हमें देखने को मिली। इसीलिए बाल विकास में जो अधिगम की जो थ्योरी है वो भी हमें पता होनी चाहिए और जो लैंग्वेज की जो बात करते हैं उन मनोवैज्ञानिकों ने क्या-क्या बात कही है वह भी हमें मालूम होनी चाहिए, क्योंकि क्वेश्चन जो है वो हमारे कहीं पर भी आ सकते हैं। तो पावलोव की जो थ्योरी है उसका नाम है Classical Conditioning Response Theory, जिसे हम सी आर थ्योरी भी कहते हैं। इसे हिंदी में कहा जाता है शास्त्रीय अनुबंधन का सिद्धांत। इसके अलावा इसके और भी कई उपनाम हैं जिसे हम बाद में देखेंगे। इनका जो पूरा नाम था पावलोव का, यह इवान पेट्रोविच पावलोव था। ये एक रूसी वैज्ञानिक थे। इन्होंने 1904 में, इन्हें 1904 में नोबेल पुरस्कार मिला था। रूसी वैज्ञानिक होने के नाते ये पहले व्यक्ति थे रूस के जिन्हें नोबेल पुरस्कार मिला। तो ये लाइन बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है, इसीलिए इन्हें फादर ऑफ कंडीशनिंग कहा जाता है, अनुबंधन के पिता, क्योंकि इन्होंने अपने प्रयोग में जो इन्होंने कुत्ते पर प्रयोग किया था तो वहां पर उसके लिए कंडीशन रखी थी, जबकि हमने थॉर्नडाइक की थ्योरी में देखा था कि कोई कंडीशन नहीं रखी थी, बल्कि बिल्ली ने खुद ही अपने प्रयासों से, गलतियों से, भूल से, प्रयत्न से प्रयास किया और वह उसने उद्दीपक प्राप्त किया और वह बार-बार ये प्रयासों से वह चीज सीख गई। लेकिन यहाँ पावलोव जो है वो कंडीशन रखेंगे, ठीक है। चलिए हम प्रयोग में देखेंगे। इन इस थ्योरी के जो उपनाम है, प्राचीन अनुबंधन का सिद्धांत कहते हैं, इसे सी आर थ्योरी भी कहते हैं, अनुकूलित अनुक्रिया का सिद्धांत भी कहते हैं और इसे संबंध प्रतिक्रिया का सिद्धांत भी कहते हैं, ठीक है। अब देखिए, याद ये रखना है कि इन्होंने संबंध बिठाया, संबंध प्रतिक्रिया का सिद्धांत, लेकिन थॉर्नडाइक की जो थ्योरी थी वह थी बंध सिद्धांत, वहां पर बॉन्डिंग बिठाई थी, ठीक है। और यहाँ क्या, यहाँ संबंध प्रतिक्रिया का सिद्धांत है। चलिए देखते हैं पावलोव ने अपना प्रयोग किस तरीके से किया था। पावलोव ने अपना प्रयोग एक कुत्ते पर किया था।
कुत्ते की लार ग्रंथि पर किया था, ठीक है? पावलोव ने कुत्ते पर प्रयोग किया जिसमें उन्होंने कुत्ते की लार का प्रयोग किया। जब तक कुत्ते को खाना दिखाया गया, लार प्राप्त हुआ। अब कुत्ते ने जैसे ही खाना देखा, उसके सामने भोजन लाया गया, तो जैसे ही भोजन लाया जाता कुत्ते के मुंह में लार आ जाती और उसे भोजन मिल जाता, ठीक है। उसके बाद ये तो थी ऐसी, इस यहाँ तो कोई भी उसने अलग से कंडीशन नहीं लेके आए। अब उन कंडीशन क्या लेके आए, इसीलिए इसे कंडीशनिंग थ्योरी कहते हैं कि कंडीशन थी कि अब उन्होंने घंटी बजाकर खाना दिया, ठीक है। ये जानबूझकर की गई प्रतिक्रिया थी, जबकि थॉर्नडाइक में हमने ये चीज नहीं देखी थी। घंटी बजाई गई और फिर उसे खाना दिया गया। तो जैसे ही उसने ये चीज सीख ली, जैसे ही घंटी बजाई जाती उसके मुंह में लार आ जाती और उसे खाना मिल जाता। पहले क्या था, पहले वो केवल भोजन को देखकर ही उसके मुंह में लार आ रही थी। अब भोजन का स्थान उस घंटी ने ले लिया, घंटी के बजते ही उसके मुंह में लार आने लगती थी। भोजन जो स्वाभाविक अनुक्रिया थी उसका स्थान किसने ले लिया, घंटी ने ले लिया। जो अब घंटी स्वाभाविक अनुक्रिया हो गई, क्योंकि भोजन की बजाय घंटी से ही लार प्राप्त हो रहा था। अब देखिए स्थिति जो है वो तीन प्रकार से बनती है। यहाँ पर लिखा है उद्दीपक की प्रकृति, यहाँ लिखा है अनुक्रिया। उद्दीपक यानी जो भी यहाँ पर स्टिमुलस दिखाया जाता और उसके बाद कौन सा रिस्पॉन्स आता। अब अनुबंधन के पहले जब उस, उन्होंने कोई भी अनुबंधन नहीं किया, केवल भोजन दिया, भोजन को यूएस कहा जाता है यानी स्वाभाविक उद्दीपक, ठीक है, यानी अनकंडीशनिंग स्टिमुलस, कोई कंडीशन नहीं रखी थी, केवल भोजन दिया था, उसको देखते ही लार आ गई, लार को यूआर, ठीक है, यानी स्वाभाविक अनुक्रिया। ये था अनुबंधन के पहले की प्रक्रिया। अब उसके सामने घंटी की ध्वनि की गई। घंटी क्या है, कृत्रिम उद्दीपक। जैसे ही घंटी बजाई गई तो उसने चौंकना प्रारंभ कर दिया। यहाँ पर अभी घंटी के बजने से कोई भी लार नहीं आएगी, क्योंकि अभी तक उसे ये चीज पता ही नहीं थी कि घंटी बजने के बाद उसे कुछ भी प्राप्त होगा। उसके बाद अनुबंधन के समय, अनुबंधन के समय क्या होता है, पहले भोजन दिया गया था, लेकिन अब भोजन ना देकर पहले घंटी बजाई गई, फिर भोजन दिया गया, फिर उसके मुंह में लार आई। तो यहाँ पर जो लार आना वो स्वाभाविक अनुबंधन था। नेक्स्ट थर्ड जो स्टेप आया अनुबंधन के बाद, अब भोजन नहीं दिया गया, केवल घंटी बजाई गई, तो घंटी बजाते ही लार आ गई, ठीक है। सबसे पहले क्या था, भोजन दिया गया था, भोजन देने के बाद लार आई, फिर घंटी बजाई तो कुछ भी नहीं हुआ, लेकिन फिर घंटी बजाने के बाद भोजन दिया गया तो लार आई।
नेक्स्ट, घंटी केवल बजाई गई तब भी लार आई, क्योंकि जो अनुबंधन भोजन से उसने बना लिया था वह उसका स्थान किसने ले लिया? घंटी ने ले लिया। लेकिन यहाँ तक तो बात ठीक थी कि घंटी बजान जैसे ही बजती उसके मुंह में लार आ जाती, लेकिन पावलोव की थ्योरी यहाँ पर तो समाप्त हो जाती है कि पहली कंडीशन में भोजन देते हैं तो लार आती है, दूसरी कंडीशन में घंटी बजाई गई उसके बाद भोजन दिया गया तो लार आई, ठीक है। लेकिन कितनी यहाँ जो पावलोव की थ्योरी में जो आलोचक हैं वो क्या कहते हैं कि घंटी जो है वो अब आप दो तीन बार बजाइए, ठीक है, तो जो कुत्ता है वह सीख जाता है कि घंटी बजाने के बाद कोई भी भोजन नहीं दिया गया, तो ये जो संबंध था वो टूट जाता है, ठीक है। अब घंटी के बजने से उसे कोई फर्क नहीं पड़ेगा क्योंकि घंटी बजने के बाद तो भोजन उसे मिलना ही चाहिए। पावलोव के प्रयोग में प्रयुक्त शब्दावली, कौन-कौन सी शब्दावली का यूज किया गया? देखिए यूएस यानी अनकंडीशनिंग स्टिमुलस, कोई भी कंडीशन नहीं रखी गई थी, केवल भोजन दिया गया था तो लार आई थी। यूआर का मतलब है अनकंडीशनिंग रिस्पॉन्स, जब अनकंडीशनिंग स्टिमुलस दिया गया तो रिस्पॉन्स भी उसी तरीके से आया। उसके बाद सीएस का अर्थ था कंडीशनिंग स्टिमुलस यानी स्वाभाविक उद्दीपक, और सीआर था कंडीशनिंग रिस्पॉन्स यानी स्वाभाविक अनुक्रिया, यानी अब उसके सामने जो कंडीशन रखी गई थी तो वह सीख गया था कि घंटी बजने से उसको भोजन मिलेगा, तो उसने उस चीज को क्या कर लिया, स्वाभाविक उद्दीपक बना लिया। तो एग्जाम में ये शॉर्ट जो है वो नेम पूछ लिए जाएंगे, तो आपको इनके फुल फॉर्म जो है वो पता होनी चाहिए। आगे है अन्य महत्वपूर्ण शब्दावली। अब यहाँ पर जो आलोचक थे वो क्या कहते हैं इनकी थ्योरी को लेकर, विलुप्तीकरण, यदि कुत्ता सीख जाता और घंटी बजते ही लार आती है और भोजन प्राप्त हो जाता है, लेकिन भोजन ना मिलने पर केवल घंटी बजाई जाए और तीन चार बार के बाद लार आना बंद हो जाएगी, यानी कि क्या हो जाएगा, विलुप्तीकरण हो जाएगा, क्योंकि कुत्ता जो है वह भी सीख जाता है कि एक कंडीशन के बाद उसे केवल भोजन नहीं दिया गया, वो तो केवल घंटी ही बजाए जा रहे हैं, ठीक है। तो क्या होगा, उसका जो सीखना होगा वो विलुप्तीकरण हो जाएगा, भूल जाएंगे। जैसे कि एग्जाम की तैयारी में हम लगे रहते हैं और हमारे सामने जो पढ़ाई होती है हम रेगुलर करते रहते हैं, रेगुलर करते रहते हैं, तो वो हमें याद रहती है। लेकिन हम बीच में यदि गैप कर देते हैं, नहीं पढ़ाई करते हैं, तो वह भी हमारे दिमाग से इरेज हो जाती है, यानी कि हमारा सीखना जो है वो विलुप्त हो जाता है। सेकंड है उद्दीपक सामान्यीकरण। यदि उद्दीपक सामान्य यानी जो जो भी स्टिमुलस था उसके जैसा, उसके समान ही यदि लेकर आया जाए तब भी लार आ जाएगी। जैसे घंटी की आवाज से लार आई, ठीक है। अब उस घंटी की आवाज को ना बजाकर उसके बदले उस समय टेलीफोन की आवाज बजाई जाए तब भी उसके मुंह में लार आ जाएगी, क्योंकि वह इन चीजों यानी उस उद्दीपक के समान जो चीजें होती हैं उनसे भी वह वही प्रतिक्रिया करता है।
उसके बाद है उद्दीपक विभेदीकरण। एक समय में विभेदीकरण करना सीख जाता है, जैसे कि पहले भोजन दिया गया था तो उसके मुंह में लार आ रही थी, उसके बाद केवल घंटी बजाई गई तो उसके मुंह में लार उस वक्त तो आई, लेकिन तीन चार बार ऐसा किया गया, भोजन नहीं दिया गया, केवल घंटी बजाई गई तो वो उस चीज को सीख गया। और अगर वह घंटी के बदले उसके सामने कोई और घंटी भी बजाई जाए जो उसके समान नहीं है तो वह उनमें अंतर करना भी सीख जाता है। तो यहाँ आज हमने पावलोव की थ्योरी देखी। थॉर्नडाइक की थ्योरी में हमने देखा कि बार बार प्रयास करने पर, गलतियां करने पर सीखता है, जो बिल्ली है उसने सीखा था। और पावलोव की थ्योरी में कंडीशन यदि बनाई जाए तो कुत्ते ने सीखा। इसी तरीके से व्यक्ति को यदि प्रयत्न या प्रयास करने पड़ते हैं तो वह सीखता है। ये हमने थॉर्नडाइक की थ्योरी में देखा। पावलोव की थ्योरी में हमें ये समझ में आया कि यदि कंडीशन दे दी जाए, कंडीशन बांध बांध दी जाए, यानी कि संबंध बिठा दिया जाए तो व्यक्ति आसानी से सीख जाता है। ठीक है, नेक्स्ट थ्योरी जो है वो हम नेक्स्ट क्लास में करेंगे। Thank you.